इससे पहले हमने स्टूडेंट्स ये देखा था कि जो रिलेशनशिप की बेसिक इक्वेशन है उसमें हमें दो चीजें आइडेंटिफाई करनी होती हैं। वन इज ऑप्शनैलिटी, दूसरी है कार्डिनैलिटी। ये हमें ए से बी भी आइडेंटिफाई करनी होती है और बी से ए भी करनी होती है। This comes to the basic question कि ऑप्शनैलिटी है क्या चीज। ऑप्शनैलिटी को समझने के लिए बहुत आसान तरीका, हमें यह पता है कि जो रिलेशनशिप है ये दो एंटिटीज के दरमियान होता है। अब हमने सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना है कि किसी एक एंटिटी में एक रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, उसके अगेंस्ट दूसरे टेबल में कम से कम रिकॉर्ड कितने मौजूद हो सकते हैं। अगेन आई रिपीट, एक हमारे पास एंटिटी ए है, एक एंटिटी बी है। हमने सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना है कि एंटिटी ए के किसी एक रिकॉर्ड के अगेंस्ट एंटिटी बी में कम से कम रिकॉर्ड्स कितने मौजूद हो सकते हैं। एक ये बेसिक ऑप्शनैलिटी का एसेंस है। इसको रिप्रेजेंट हम दो तरीके से करते हैं, एक डॉटेड लाइन से और एक सॉलिड लाइन से। डॉटेड लाइन का मतलब बहुत सिंपल है कि एक टेबल के एक रिकॉर्ड के अगेंस्ट दूसरे टेबल में कोई मैचिंग रिकॉर्ड नहीं एग्जिस्ट करता। आसान लफ्जों में कि एक पेरेंट टेबल का एक रिकॉर्ड है, उसके अगेंस्ट चाइल्ड टेबल में कोई मैचिंग रिकॉर्ड मौजूद नहीं है, दैट इज के डॉटेड लाइन है। सॉलिड लाइन से मुराद है कि अगर एक पेरेंट रिकॉर्ड के एक पेरेंट टेबल के एक रिकॉर्ड के अगेंस्ट अगर चाइल्ड टेबल में एक या एक से ज्यादा रिकॉर्ड मौजूद हैं तो optionality has to be solid. Dotted का मतलब है जीरो, सॉलिड का मतलब है वन। यहां पे सिर्फ एक चीज आपने दिमाग में रखनी है, and I I draw this whole whole picture कि जो ऑप्शनैलिटी है वो कभी भी इन एनी केस एक से ज्यादा नहीं हो सकती, यानी it can not be more than one. अगर एक पेरेंट टेबल के अगेंस्ट चाइल्ड टेबल में एक से ज्यादा मैचिंग रिकॉर्ड हैं तो we will treat this more than one as one. अगर दो रिकॉर्ड मौजूद हैं मैचिंग, अगर तीन रिकॉर्ड हैं जो कि बिल्कुल हो, हो सकते हैं, तो हम उसको हमने मिनिमम नंबर ऑफ रिकॉर्ड उठाने हैं कि एक पेरेंट टेबल के अगेंस्ट चाइल्ड टेबल में जो मिनिमम यानी कम से कम रिकॉर्ड मौजूद हो सकते हैं उसको हम लोग ऑप्शनैलिटी बोलते हैं। अब मैं आपको ये डायग्राम की मदद से एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं जो मैंने अभी आपको अभी आपको समझाया। हमारे पास एक एंटिटी ए है, एक एंटिटी बी है, ये एंटिटी ए है, ये एंटिटी बी है। एंटिटी ए का एक एट्रीब्यूट है ए I D और दूसरा है for example A name. Entity B का एक एट्रीब्यूट है बी I D और एक इसके अंदर फॉरेन की आई हुई है फ्रॉम टेबल ए। तो ए I D इस टेबल की प्राइमरी की है, बी I D दूसरे टेबल की प्राइमरी की है और ए I D B table में एज द फॉरेन की आई हुई है। अब हमने सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना है। अब यहां देखें कि ए I D में वैल्यू पड़ी है वन, टू, नेम में for example A B C है, डी ई एफ है, बी I D one है, बी I D to है। अब ए I D क्योंकि फॉरेन की है तो फॉरेन की में सिर्फ वही वैल्यूज आ सकती हैं जो यहां पे मौजूद हो। तो लेट सपोज यहां पे वन एंड वन आया हुआ है। अब हमने सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना है कि एंटिटी ए के एक रिकॉर्ड के अगेंस्ट एंटिटी बी में what is the minimum number of possible record जो कि अभी है at this point in time. इसको इवैल्यूएट करने का तरीका बहुत सिंपल है। इस ए I D one जो रो वन है इसके अगेंस्ट देखें बी टेबल में कितनी रोज मौजूद है, यानी ए I D one कितनी दफा आया हुआ है। आसान लफ्जों में A I D one table B में आया हुआ है दो मरतबा, और जो ए I D to है जो टेबल ए का है वो एंटिटी बी में आया हुआ है जीरो मरतबा। तो हमने टू यानी इन दोनों में से मिनिमम वैल्यू उठा लेनी है, that would be the cardinality आसान लफ्जों में। तो यहां मैंने ड्रॉ कर दी डॉट डॉट डॉट। जो कार्डिनैलिटी होती है वो हमेशा हम स्टैब्लिश करते हैं from entity A to entity B. ये जो मैंने ये बाइफर्केशन का साइन लगाया ना, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए है। मतलब जो नोटेशन हम लोग यूज कर रहे हैं ना उसमें ये, ये पाइप साइन मौजूद नहीं होता। ये सिर्फ मैंने आपको इसलिए बताया है कि जो इस पाइप साइन के लेफ्ट हैंड साइड पे डॉट लगा है, इससे मुराद ये है कि ए टू बी जो ए की ऑप्शनैलिटी है that is dot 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 optional है, यानी जीरो है। आसान लफ्जों में जो entity A to entity B optional optionality है that is optional mean zero. तो ये हमने ए टू बी हमने जो ऑप्शनैलिटी है वो अचीव कर ली। बिल्कुल इसी तरीके से हम बी टू ए भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो to sum up this discussion, जो ऑप्शनैलिटी है वो हमें मिनिमम नंबर ऑफ रिकॉर्ड बताती है किसी एक टेबल के अगेंस्ट जो दूसरे यानी एक पेरेंट टेबल के एक रिकॉर्ड के अगेंस्ट चाइल्ड टेबल में जो मिनिमम नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स हैं वो हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं, that is optionality.
ऑप्शनैलिटी हो या कार्डिनैलिटी हो, हम ये दोनों चीजें अपनी रिक्वायरमेंट से, सिनेरियो से ड्राइव करते हैं। मीन ये मेरी और आपकी मर्जी नहीं है कि मैं डॉट लगा दूं या सॉलिड लाइन लगा दूं। It is the requirement, I mean ये हमें हमारा सिनेरियो बताता है कि ऑप्शनैलिटी ने सॉलिड लाइन होना है या डॉटेड लाइन होना है। मतलब अगर सिनेरियो ऐसा होता कि बी टू ए जो ऑप्शनैलिटी है वो सॉलिड होती, तो इसका मतलब है कि ऑप्शनैलिटी हमारी इस वक्त वन है, बिल्कुल हो सकती है, लेकिन ऑप्शनैलिटी एक वक्त में दो नहीं हो सकती। यानी ये नहीं हो सकता कि मैं डॉटेड लाइन भी लगा दूं और सॉलिड लाइन भी लगा दूं। It is wrong. Optionality has to be one, simple as that. So this sum up the discussion of optionality here.